अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to Fammas Kitchen. आज हम बनाने जा रहे हैं सुरमई मच्छी फ्राई और टमाटर का रसम। इसे टमाटर का रस्सा भी कहा जाता है। ये चेन्नई स्पेशल टमाटर का रसम है। इसके लिए हमने एक मिक्सी के जार में एक चाय का चम्मच ज़ीरा लिया था, एक चाय का चम्मच काली मिर्च ली थी, पाँच छः लहसुन की कलियाँ जो बिना छिला हुआ, और चार पाँच कड़ी पत्ते और दो हरी मिर्ची। हमने उसे बिना पानी के पीस लिया था। उसके बाद हमने चार बड़े टमाटर इस तरह रफली कट कर लिए थे, उसे भी हमने पीस लिया था। अब हम अपना टमाटर का रसम बघारेंगे। हमने थोड़ा सा इमली भी भिगो कर, ये देखिए हमने टमाटर पीस लिया है, इमली भी भिगो कर हम उसका पल्प निकाल लिए। थोड़ी सी इमली आप ले लीजिएगा अपने टेस्ट के हिसाब से। चलिए रसम बघारते हैं। हमने एक कढ़ाई में तीन खाने का चम्मच थोड़ा सा तेल लेना है, ज़्यादा नहीं, एक चाय का चम्मच राई दाना, पाँच छः कड़ी पत्ते, दो तीन सूखी लाल मिर्ची इस तरह तोड़ के डाल दे और चुटकी भर हींग और ज़ीरा, काली मिरी, कड़ी पत्ता, हरी मिर्ची और हमने लहसुन जो बिना पानी के पीसा था उसे भी हम इसमें मिल के हल्का सा मिला के भून लेंगे और एक छोटा चम्मच, आधा चाय का चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे। इसे हल्का सा भूनना है, ज़्यादा नहीं भूनना है। रसम में किसी भी मसाले को भुना नहीं जाता। इसमें हम अब अपने पीसे हुए टमाटर ऐड कर देंगे। टमाटर ऐड करके मिक्सी के जार को भी अच्छी तरह से धो लेना और इमली का पल्प निकाल कर जो हमने रखा है उसे भी हम इसमें डाल देंगे। सारी चीज़ों को हमें एक के बाद एक इसमें ऐड कर देना है। हमने मिक्सी का जार धो लिया है, उसे भी हमने इसमें ऐड कर दिया है। अब इमली का पल्प, ये देखिए इमली का पल्प जो नीला था, आप खटास अपने हिसाब से डालिएगा। और इमली का पल्प जब हम निकालते हैं उसमें थोड़ा सा नीचे कचरा रहता है, उसे रोक लेना। अब हम इसमें एक गिलास पानी ऐड करेंगे। इसमें हम एक गिलास पानी, एक चाय का चम्मच नमक शामिल करेंगे।
हमने एक गिलास पानी इसमें ऐड किया है। आप नमक, मिर्ची और खटास अपने हिसाब से रख सकते हैं। हमने इसमें टमाटर भी यूज़ किया है पीस कर और इमली का पल्प भी मिलाया है। ये चेन्नई स्पेशल रसम है। इसे टमाटर का रस्सा भी कहा जाता है। एक बॉईल आने पर हम इसमें हरा धनिया डालेंगे और इसकी चूल्हे की आंच बुझा देंगे। इसे ज़्यादा नहीं पकाना है, वरना ये काला पड़ जाएगा। एक उबाल आते ही हमें इसे चूल्हे से उतार देना है और इसे ढकना नहीं है। थोड़ी देर के लिए हम इसे ऐसे ही खुला रखेंगे। चलिए हम अब अपनी मछली मैरिनेट करते हैं। हमने सुरमई मच्छी लिया है, इसे हम हल्दी और नमक लगा के रखा था। इसे हम अच्छी तरह से साफ़ करके धो लेंगे। देखिए हमने अच्छी तरह से इसे साफ़ करके धो लिया है। अब हम इसमें अपने मसाले ऐड करेंगे। हमने लिया है आधा चाय का चम्मच काली मिर्च पाउडर, एक चाय का चम्मच नमक, आधे से भी कम हल्दी पाउडर और हम तीन खाने का चम्मच हमने लाल मिर्च पाउडर लिया है और फ़िश मसाल मसाला। कोई भी ब्रांड का आप मछली मसाला ले लीजिएगा। इसे हम थोड़ा सा पानी डालकर इसका एक पेस्ट बनाएंगे। हल्का हल्का पानी डालकर हम इसका पेस्ट बनाएंगे। ज़्यादा पानी नहीं मिलाना है। अब हम इसमें आधा चाय का चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट भी मिलाएंगे। उससे मछली में महक नहीं आती। अदरक लहसुन का पेस्ट मिलाने से मछली में स्मेल नहीं आती है और टेस्ट भी बढ़ जाता है। आधा चाय का चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट और फ़िश तंदूरी मसाला, ये भी हमने आधा चाय का चम्मच लिया है। सारी चीज़ों को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। हम इसे हाथों की मदद से मिक्स करेंगे। ये देखिए हमने हमारे मसाले मिक्स कर लिए। अब हम इसे मछली पर लगा देंगे। हल्का हल्के हाथों से हम इसे मछली के पर लगा देंगे। मछली को अच्छी तरह से मैरिनेट करेंगे। मैरिनेट करके इसे हम 10-15 मिनट के लिए रख देंगे।
अच्छी तरह से हमें इसे मैरिनेट करना है। मसाले अच्छी तरह से इसमें लगाना है। ये देखिए, हमारी मछलियों पर हमने मसाला अच्छी तरह से लगा दिया है। हमारी फ़िश मैरिनेट हो गई है। अब हम एक पैन में तेल लेंगे और इसे शैलो फ्राई करेंगे। एक पैन में हमें चार खाने का चम्मच हमने तेल लिया है। एक एक करके हम सारी मछलियाँ इसमें डाल देंगे और इसे धीमी आंच पर फ्राई करेंगे। धीमी आंच पे फ्राई करना है, तेज़ आंच पर हम मछली फ्राई कभी नहीं करेंगे, वरना मछलियाँ जल जाएगी, मसाले इसके जल जाएंगे। इसे धीमी आंच पर फ्राई करना है। पहले हम एक तरफ फ्राई करेंगे, फिर दूसरी तरफ। ये देखिए, हमने अपनी मछलियाँ इसमें डाल दी है। हमारी एक तरफ मछली फ्राई हो गई है, हम इसे टर्न कर देंगे। ये देखिए कितनी अच्छी तरह से क्रिस्पी हो गई है, क्रिस्पी मछली फ्राई है। ये देखिए हमारी मछली फ्राई तैयार है, रसम भी तैयार है, मछली फ्राई भी तैयार है। अगर हमारी डिश पसंद आई तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और हम सबको दुआओं में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।